अब देखिए दोस्ते इस समय हम सिद्राज जैसिंग छाप तालाब आ चुके हैं और यह दाहुत का एक बहुत ही फेमस टूरिस्ट पॉंट है तो चलते हैं साम का समय है अभी लायट है चालू नहीं किये हैं और यहां से टिकेट लेना है यह काना टिकेट ले रहे हैं कितने का टिकेट है 20 रुपे का टिकेट है और यह देखिए बहुत ही शुन्दर गार्डन है साम का समय है पौने साथ बज़ रहे हैं इस समय और दोस्तों यह गार्डन गुजरात के एक सहर दोहद में है संसाइड सूरेज ढलता हुआ कितना सुंदर लग रहा है यहां बहुत ही सुंदर इससे में मूमेंट है दोस्तों यह दोहद में एक बहुत ही भेतरिन और सुंदर लेक है और इसको यहां पर सिद्राज जैसिंग चाप तालाब के नाम से जाना जाता है और यहां देखें यह इस तालाब के बीच से यह ब्रेज है बीच में एक तापू भी है उस तापू पर चलते हैं और इसमें आप बोटिंग का भी आनंद ले सकते हैं दोस्तों जो सिद्राज जैसिंग मालवा पर विजय प्राप्त करने जा रहे थे उनकी सेना यहां पर दाहोत में उन्होंने डेरा डाल लखाता और उस सेना की जनसंक्या इतनी थी कि उनको पानी की जरूरत पड़ी थी तो उन्होंने एक एक सेनिक ने बाल्टी भरकर मिट्टी निकाली और उस मिट्टी को निकालते निकालते यहां सतय पर पानी आ गया जब इस जील का यह निरमान हुआ और यहां देखे बच्चों के लिए जूले वेगरा लगे हुए मनुर इंजन के लिए बच्चों के लिए यहां बहुत ही सुन्दर यह गारडन है अभी यहां इतना भीड नहीं है अधिक तर भीड वीकेंड पर रहता है संडे को जाद ही रहता हो ज़ए यहां इस पारक में आपको भारत माता की मूर्थी भी देखने को मिलेगी इस वास्टावर है इस टावर के ऊपर चलते हैं और देखते हैं यहां से किस तरह का द्रश्य नजर आता हैं यह देखिए यहां पर भी काफी अच्छा नजरा देखने को मिला है यहां कुर्चियं वगरा पड़ी रही हैं यहां काफी देर आप शुकून में और शांती में आप यहां बिता सकते हैं अब दोस्तों अभी पूरे साथ वच्छों के हैं अभी लाइट नहीं जलाई गहीं जिस समय यहां लाइट जला दी जाएंगे तो इस इस पारक की इस गार्डन की सुंदरता देखते ही बनेगी कि लाइट जला दी गहीं है इस गार्डन की तो देखिए इस समय लाइट में और इसकी सुंदरता देखते ही बनती है तो आगे चलते हैं और देखते हैं दोस्तों कहा जाता है कि सिद्रत जी की इतनी विशाल शेना थी कि उनके द्वारा यह तालाब एक ही रात में इस तालाब का निर्मान हुआ था और आज भी यहां प्रातत्व भ्याग द्वारा समय समय पर खुदाई के दवरान यहां उस समय के अफसिस प्राप्त होते रहत हैं दोस्तों इस एहत्यासिक लेक का निर्मान इसमार्ड सिटी प्रयोजना के तहत किया गया है कि यह एक ओड़ोटोरियम की तरह है यहां साइड कोई कारकरम बगरा भी चलते रहते हैं और इसके बैक साइड में पूरा स्टेडियम की तरह सीडिया बनी हुई है और फुवारे बगरा फॉंटेन बगरा है तो अभी देखते हैं क्यांकि लाइट चालू नहीं थी अभी चा चालू किये हैं और यह मेरे आगे काना और उनके मित्र चल रहे हैं अभी फांटन बगरा यहां बंद कर रहे हैं हैं चालू नहीं किये हैं नहीं तो और अच्छा लगता यहां दोस्तों इस लेक में जो गार्डन है यहां आपको खान पान डेक इस्तल छेत्र और बच्चों के लिए खेल कूद का मैदान जो जूले वगरा और योगा केंद्र और टॉयलेटी टॉयलेट वगरा आपको सब कुछ मिलेगा और यहां सेल्पी पॉइंट जॉगिंग ट्रेक और साइकलिंग के लिए भी यहां ट्रेक है तो यहां नौका भी आप कर सकते हैं तो कावी कुछ है इस गार्डन में आपको प्राप करने के लिए यह बोट वगरा है यह इन बोट्स के द्वारा इस तालाब में आप बोटिंग कर सकते हैं और यह जब एंटर करते हैं तो यह देखिए बहारी ही यह फूट कोट वगरा बना हुआ है यहां रेस्टोरेंट वगरा है खाने पीने की सभी बेवस्ता यहां मौजूद है तो दोस्तों मैं यह एक दोहद में एक भायत ही बहुत ही शुंदर और यह शांदर पारक बना हुआ है और यह तालाब भी है तो काना इस पारक का नाम क्या है तो यह इस तालाब पर हम आये हुए हैं और यह बहुत ही बहतरीन और इस दाहद की एक अच्छी दर्वार है और यह खासकर आज यहां भीर नहीं है वीकेंड जो सनीवार और इतवार होता है तो उसी दिन यहां बहुत जादे रस रहता है और यहां आने का भी टिकेट है 20 और काफी यह सांत माहूल है और आप यहां आ सकते हैं यह मेरे चाचा जी के लड़कें हैं मेरे छोटे बाही है और एनी के थुरू मैं यहां आया हूं और यह इनके मित्र हैं आपका सुमनाम सर्व यादव जी है तो इनसे मिलकर बहुत खुशी हुई आज इन्हों ने कि भी फिर आओंगा मैं तो मैं इस वीडिय हूं और मिलता हूं आगले वीडियो में जब तक के लिए धन्यवाद नमस्ते